नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online for you पर। दोस्तों एक बार फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हुए हैं। अगर आपने भी ग्राम पंचायत सहायक या computer operator के लिए आवेदन किया हुआ है तो दोस्तों यह जानकारी आपके लिए है। दोस्तों जिन व्यक्तियों ने आवेदन किया हुआ है वह अपने ज़िले की मेरिट लिस्ट का इंतजार कर रहे हैं और दोस्तों जिनका नाम मेरिट लिस्ट में आ चुका है वह नियुक्ति पत्र का इंतजार कर रहे हैं कि उनके ज़िले में कब से नियुक्ति पत्र वितरित किए जाएंगे। तो दोस्तों हम आपको ऐसे दो ज़िले बताने जा रहे हैं जिनमें नियुक्ति पत्र मिलना प्रारंभ हो चुका है। और दोस्तों यहाँ पर आपको प्रूफ के साथ भी दिखाया जाएगा और आप सर्च भी कर सकते हैं, इसकी संपूर्ण डिटेल आपको यहाँ पर दी जाएगी। साथ ही जिनको नियुक्ति पत्र दिया जाएगा उनकी ट्रेनिंग कहाँ पर होने वाली है और किस प्रकार से उनकी ट्रेनिंग कराई जाएगी उसकी संपूर्ण जानकारी मिलने वाली है। साथ ही दोस्तों अगर आपको आपके ज़िले की मेरिट लिस्ट नहीं मिली है तो आप कहां से मेरिट लिस्ट को डाउनलोड कर सकते हैं उसके बारे में भी आपको जानकारी दी जाएगी। अगर आप यह संपूर्ण जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो दोस्तों वीडियो को अंत तक वॉच जरूर करिएगा, तभी आप समझ पाएंगे और तभी आप यह संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर पाएंगे। साथ ही दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है दोस्तों वीडियो को लाइक करिएगा और हो सके दोस्तों इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा ताकि और भी व्यक्ति अपने ज़िले की जानकारी प्राप्त कर सकें। तो वीडियो शुरू करते हैं और आपको यहाँ पर संपूर्ण जानकारी दे देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो पहला जिला है आपका वह सोनभद्र है। सोनभद्र में सोनभद्र में नियुक्ति पत्र मिलना प्रारंभ हो चुका है। अब दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जिले की जिले की पाँच सौ चौरानवे ग्राम पंचायतों में पंचायत सहायक के पद पर चयन की प्रस्तुति प्रदान कर दी गई है। वहीं दोस्तों चयन के लिए ग्राम पंचायत से प्राप्त प्रस्ताव के जिला स्तरीय समिति के परीक्षण में सही पाए जाने पर जिलाधिकारी ने संतुष्टि प्रदान की है। जिले की विशेष 35 ग्राम पंचायतों में चयन कार्रवाई नहीं हो सकी है। जिले में कुल छः सौ उनतीस ग्राम पंचायत दिए गए हैं। यानी कि दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सोनभद्र जिले में आपका जो नियुक्ति पत्र है उसकी मंजूरी यहाँ पर मिल चुकी है और इस जिले में पाँच सौ चौरानवे दोस्तों जो गांव हैं उनमें नियुक्ति पत्र वितरित होना प्रारंभ हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पे ये जो आप जो देख रहे हैं यह पहला जिला है दोस्तों, और यहाँ पर कुल जो जिले बचे हुए हैं वह पैंतीस सॉरी गांव बचे हुए हैं जो वह पैंतीस गांव हैं जिनमें नियुक्ति पत्र नहीं दिया गया है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर संतुष्टि नहीं हो पाई है। यहाँ पर बताया कि चयन की संतुष्टि यहाँ पर नहीं हो पाई है, इनके यहाँ पर जो चयन की प्रक्रिया है वह समाप्त नहीं हुई है, लेकिन इन गाँव में भी जल्द ही जो नियुक्ति पत्र है वह मिलना प्रारंभ हो जाएगा। वहीं दोस्तों आगे जानकारी दी गई है।
जिला पंचायत राज अधिकारी विशाल सिंह ने बताया है कि जिले के छह सौ उनतीस ग्राम पंचायतों में केवल पाँच सौ चौरानवे ऐसे गांव हैं जिनमें सहायिका पद पर चयन की जो संतुष्टि है वह ऊँची है। यानी कि दोस्तों इन गाँवों में जो चयन की प्रक्रिया थी वह संपूर्ण हो चुकी है, पूरी हो चुकी है। अब इन सभी को नियुक्ति पत्र मिलना प्रारंभ हो जाएगा। साथ ही दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि ग्राम पंचायतों में चयन की कार्रवाई नहीं हो सकी है। जो 35 गांव हैं उनकी चयन प्रक्रिया भी पूरी नहीं हुई है, लेकिन जल्द ही उनकी प्रक्रिया भी यहाँ पर शुरू कर दी जाएगी। और इसमें दो ग्राम पंचायतों का दोस्तों दो ग्राम पंचायत उसका एवं दुलो दुगोलिया दुगोलिया असंगठित होने के कारण तथा कर्मा ब्लॉक में कर्मा ब्लॉक के ग्राम पंचायत कमहारिया में कोई आवेदन प्राप्त नहीं हुआ। यानी कि दोस्तों यहाँ पर कुछ गांव ऐसे भी हैं जिनमें एक भी व्यक्ति ने आवेदन नहीं किया है। दोस्तों यहाँ पर जो आवेदन किया जाएगा वह अदर गांव के भी आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों तो फिर आपका यहाँ पर जो दूसरा जिला है वह कौन सा है उसके बारे में भी आपको बताते हैं। तो दोस्तों ये तो थी जानकारी सोनभद्र जिले की, जिसमें अब नियुक्ति पत्र मिलना प्रारंभ हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों जो चयन प्रक्रिया थी यानी कि जिनको नौकरी मिलनी थी उनका नाम सेलेक्ट कर लिया गया है और जिस भी ज़िले में चयन की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है उन सभी ज़िलों में दोस्तों आपका जो नियुक्ति पत्र है वह मिलना प्रारंभ हो जाएगा। अगर दोस्तों आप इन दो ज़िलों से नहीं हैं तो अब दोस्तों आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं ताकि हम आपके ज़िले की जानकारी दे सकें कि आपके ज़िले में कितनी यहाँ पर जो चयन प्रक्रिया पूरी हो चुकी है या फिर दोस्तों किस किस ब्लॉक में आपके नियुक्ति पत्र वितरित किया जाएगा। सही दोस्तों आपका जो नियुक्ति पत्र है वह कहाँ से आप प्राप्त कर सकते हैं, कहाँ पर आपको यह नियुक्ति पत्र दिया जाएगा, उसकी जानकारी भी हम आपको देने वाले हैं। तो चलिए हम चलते हैं सीधे नेक्स्ट जिले की ओर जिसमें नियुक्ति पत्र मिलना प्रारंभ हो चुका है। आप देख सकते हैं कि आपका जो नेक्स्ट जिला है वह दोस्तों गोंडा है। गोंडा जिले में भी आपका यहाँ पे जो चयन प्रक्रिया है वह पूरी हो चुके हैं और गोंडा जिले में एक सौ अट्ठानवे पंचायत सहायकों की नियुक्ति को यानी कि जो नियुक्ति है, नियुक्ति पत्र है, उनको हरी झंडी सरकार द्वारा दिखा दी गई है। यानी दोस्तों उनकी जो यहाँ पर नियुक्ति पत्र है वह जल्द ही मिलना शुरू हो जाएगा। यहाँ पर बताया गया है कि ग्राम पंचायतों में पंचायत सहायक पद पर भर्ती को लेकर पहली जो सूची है यानी कि मेरिट है वह फाइनल हो चुकी है। वहीं दोस्तों डीएम मार्कंडे शाही की अध्यक्षता वाली कमेटी की कमेटी ने छः ब्लॉकों की यानी कि इस जो जिला है इसके छः ब्लॉक में से, इस जिले के छः ब्लॉक में से एक सौ अट्ठानवे ग्राम पंचायतों में पंचायत सहायक की नियुक्ति को लेकर प्रस्ताव को मंजूरी दे दी गई है। यह दोस्तों अब सरकार द्वारा धीरे धीरे यहाँ पर चयन किया जा रहा है और जिस जिले में चयन की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है यानी कि जिन व्यक्ति को यहाँ पर रखा जाएगा, नौकरी दी जाएगी, जिस आपके ज़िले में प्रक्रिया पूरी हो चुकी है दोस्तों, इन जिलों में, उन ब्लॉकों में, उन गाँव में नियुक्ति पत्र भी मिलना प्रारंभ हो जाएगा। जैसे आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर एक न्यूज़पेपर का कटिंग हमने लगाया हुआ है, जो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं। इन जिलों में, इन ब्लॉकों में जो नियुक्ति पत्र का प्रस्ताव था वह सरकार द्वारा मंजूर कर दिया गया है। वहीं दोस्तों चयन आवेदकों का जो डाटा था वह पंचायत राज विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट से आप प्राप्त कर सकते हैं। अब दोस्तों बात आती है कि आप यहाँ से जो आपका नियुक्ति पत्र है यानी कि आप कहाँ से प्राप्त कर सकते हैं, तो दोस्तों उसके बारे में भी हम आपको जानकारी दे देते हैं। जानकारी बता दें कि किस किस ब्लॉक में गोंडा जिले की यहाँ पर जो नियुक्ति पत्र है मिलना प्रारंभ हो चुका है, वह दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं। एक सौ अट्ठानवे ग्राम पंचायत हैं जिसकी प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। वहीं दोस्तों इसमें जो विकास खंड है वह रूपी डी है, रूपी डी है कि जो यहाँ पर गांव है वह सत्ताईस है, झिंझरी में झिंझरी में उनतीस गांव हैं, बेलसर में उन्नीस हैं और दोस्तों हल्दरमऊ में चौंतीस गांव हैं और तर तरफगंज में आपका यहाँ पर पैंतालीस गांव हैं, वह नवाबगंज ब्लॉक में आपके चवालीस गांव हैं। इनके दोस्तों इन ब्लॉकों में आपकी जो नियुक्ति पत्र है वह मिलना प्रारंभ जल्द ही होने वाला है। उसके दोस्तों आपका एक दो दिन में ही आपका नियुक्ति पत्र मिलना प्रारंभ हो जाए। अब दोस्तों बात आती है कि यहाँ पर आपकी जो नियुक्ति पत्र है वह कहाँ से दिया जाएगा, कहाँ से आप प्राप्त कर पाएंगे। तो दोस्तों आपका यहाँ पे जो नियुक्ति पत्र है वह आपके गांव से ही दिया जाएगा। जो आपका ग्राम प्रधान है उसी से आपको आपका नियुक्ति पत्र प्रदान होगा। अब दोस्तों बात आती है कि जिन व्यक्तियों को नियुक्ति पत्र दिया जाएगा उनकी ट्रेनिंग कहाँ पर होने वाली है और किस प्रकार से उनकी ट्रेनिंग कराई जाएगी। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर सरकार द्वारा जो समय निर्धारित किया हुआ है ट्रेनिंग का वह एक से दो महीना है, यानी कि एक से दो महीने के बीच आपकी ट्रेनिंग होने वाली है। दोस्तों आपकी यहाँ पे जो ट्रेनिंग होगी वह जैसे कि आपका आधार कार्ड हुआ, पैन कार्ड हुआ और दोस्तों आपका राशन कार्ड हुआ, यानी कि दोस्तों जो ग्राम पंच ग्राम के कार्य होंगे, गांव के कार्य होंगे दोस्तों वह सभी कार्य आपको करने होंगे और उसी की आपको यहाँ पर जो ट्रेनिंग है वह दी जाएगी। दोस्तों आपको यहाँ पर केवल बेसिक सिखाया जाएगा जिससे कि दोस्तों आप सीख सके और जल्दी आप अपना कार्य शुरू कर सकें। अब दोस्तों बात आती है कि यह ट्रेनिंग आपको कहाँ पर दी जाएगी। तो दोस्तों आपको यह ट्रेनिंग जो दी जाएगी वह जिला स्तर पर आपकी ट्रेनिंग कराई जा सकती है, क्योंकि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि जो सरकार द्वारा कराई जाती है दोस्तों उसकी जो यहाँ पर ट्रेनिंग होती है वह जिला स्तर पर ही कराई जाती है। दोस्तों आपकी यहाँ पर जो ट्रेनिंग होने वाली है वह भी जिला स्तर पर ही कराई जा सकती है। दोस्तों अगर आपका जिंडा सॉरी गोंडा जिला नहीं है या फिर दोस्तों आपका यहाँ पर सोनभद्र जिला नहीं है तो दोस्तों आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं अपने ज़िले का नाम लिखकर, ताकि हम आपके ज़िले की भी जानकारी आपको दे सकें। तो दोस्तों ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। इन दो जिलों में सरकार द्वारा जल्द ही नियुक्ति पत्र मिलना प्रारंभ हो जाएगा। और दोस्तों अगर आप भी अपना नियुक्ति पत्र देखना चाहते हैं तो दोस्तों हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। अब दोस्तों आपको बताते हैं कि वह नियुक्ति पत्र आपको किस प्रकार का मिलने वाला है। तो यहाँ पर नियुक्ति पत्र मिलने वाला है वह इस प्रकार का मिलेगा जैसे कि आप देख रहे हैं। दोस्तों यह नियुक्ति पत्र है, इसी प्रकार का नियुक्ति पत्र आपको दिया जाएगा जिसमें आपका विकास खंड होगा, दोस्तों आपका ग्राम पंचायत होगा, यानी कि आप किस गांव से हैं, और यहाँ पे आपकी समय अवधि क्या है, यानी कि जो आपकी आपको जॉब दी जाएगी उस जॉब की आप समय अवधि क्या निर्धारित की गई वह भी आप यहाँ पर देख पाएंगे। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं दोस्तों, यहाँ पर जो समय अवधि है वह दोस्तों एक वर्ष दी गई है और संविदा पर आपको यहाँ पर रखा जाएगा। अगर आप अच्छे से कार्य करते हैं, अपना कर्तव्य अच्छे से निभाते हैं, तो आपको हो सकता है कि एक साल के बाद भी आपकी जो समय अवधि है वह आगे बढ़ा दी जाए, छः महीने या फिर एक साल आपका आगे बढ़ा दी जाए। वैसे दोस्तों यहाँ पर जो समय अवधि है वह एक वर्ष के लिए दी गई है, लेकिन यहाँ पर ऐसे भी बताया गया है कि अगर आप अच्छे से कार्य करते हैं, अच्छे से अपना कर्तव्य निभाते हैं, तो आपको आगे भी इस जॉब पर रखा जा सकता है। तो दोस्तों ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। आपको जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। और आपसे निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया दोस्तों तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिए ताकि और भी व्यक्ति इसका लाभ उठा सकें। सही दोस्तों, अगर आपका कोई सवाल है तो आप सवाल कर सकते हैं, आपके प्रत्येक सवाल का जवाब यहाँ पर दिया जाएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आने वाला notification आपको मिल सके। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।